नमस्कार मित्रों, आज हम आपको बैसाख के नियम धर्म निभाने वाली माँ और बेटी की एक बहुत ही सुंदर कहानी सुनाने जा रही हैं। वैशाख के महीने में इसे हर रोज़ सुनने से सभी उत्तम फलों की प्राप्ति होती है। एक समय की बात है, एक गांव में एक माँ और बेटी रहती थी। दोनों का हर रोज का नियम था, सुबह उठकर यमुना जी में स्नान करती, सभी देव वृक्ष, बड़, पीपल, केला, कल्प वृक्ष, आंवला, तुलसी सींचती, धूप दीप लगाती, पूजा पाठ करती। सारे नियम धर्म कर्म करने के बाद ही वैशाख के महीने में कहानी सुनकर खाना खाती थी। समय के अनुसार बेटी बड़ी हुई और ब्याह के लायक हो गई। लड़की के लिए लड़का देखा गया, लेकिन लड़की की माँ उनसे कुछ शर्तें रखती कि मेरी बेटी सुबह उठकर पूजा पाठ करती है, यमुना जी स्नान करती है, पीपल, बड़, पथवारी, कल वृक्ष, केला, आंवला, तुलसी सींचती है। कहानी सुनकर उसके बाद ही कुछ काम करेगी, इसके नियम नहीं टूटने चाहिए। ये सभी नियम यदि इसको निभाने दोगे तभी मैं इसकी शादी करूँगी। ढूंढने पर भी ऐसा लड़का ना मिला, लेकिन एक एक बार एक लड़के के घर वाले ये सब नियम और धर्म निभाने के लिए मान गए। माँ ने अपनी बेटी की शादी बड़ी धूमधाम से उस लड़के के साथ कर दी। घर में और भी देवरानी और जेठानी थी, वह सबसे छोटी थी और सभी औरतें सुबह उठकर नहा धोकर रसोई में काम करने जाती, खाना बनाती। लेकिन छोटी बहू, जिसकी माँ ने सभी धर्म कर्म नियम सिखाए हुए थे और बचपन से उसका नियम था, वह सुबह उठकर यमुना जी स्नान करती, पीपल पथवारी सींचती, बड़ सींचती, केला सींचती, तुलसी सींचती, आंवला सींचती और उसके बाद अपनी हर रोज की वैशाख मास की कहानियाँ सुनती, पूजा पाठ करती, धूप बत्ती करती, उसके बाद ही कुछ काम करती थी। इसे देख देख कर सभी जेठानियाँ उससे जलने लगी कि हम तो सुबह उठकर सारा घर का काम करती हैं और ये महारानी सुबह उठकर अपनी पूजा पाठ करती है। इस तरह से उसकी जलन के मारे उन्होंने उस सोचा कि इसके सारे कर्म धर्म नियम हम छुड़वाएंगे। अपनी सासू जी के कान भर दिए, सासू जी हम तो सभी काम करती हैं और ये अपनी पूजा पाठ में लगी रहती हैं, इसको तो कोई काम करना ही नहीं पड़ता। सासू जी भी उस उनकी सीख में आ गई और उसने सोचा यह तो गलत है, यह सब तो रसोई में काम करती हैं और ये सारा दिन पूजा पाठ में लगी रहती है। सासू ने अपनी छोटी बहू से कहा कि बहू, कल से तुम ये नियम धर्म छोड़कर अपनी घर गृहस्थी संभालो, घर के काम में लगो, और उसको बाहर आने जाने से मना कर दिया। अब तो लड़की बहुत ही उदास हुई। दो तीन दिन हो गए उसे बिना खाए पिए सोती हुई और अपने कमरे से बाहर नहीं निकली, क्योंकि उसकी सासू ने तो घर से बाहर उसे पूजा पाठ करने जाने के लिए मना कर दिया था। इसी दुख में वह कमरे में लेटी रही।
जब वह थोड़ा सा सो रही थी तभी भगवान गणेश जी उसके सपने में आए, बोले, बेटी सो रही है या जाग रही है? तब वह लड़की बोली, ना सोती हूँ ना जागती हूँ, भूख की वजह से नींद नहीं आ रही और बेचैन हूँ क्योंकि मैं पूजा पाठ नहीं कर पा रही, मेरे बचपन के नियम टूटे जा रहे हैं। तब गणेश जी बोले, पुत्री कुछ कोई बात नहीं, निराश मत हो, अपनी अलमारी खोल, उसमें देख, तुझे सब कुछ अपने घर में ही मिल जाएगा। तब लड़की ने उठकर अपनी अलमारी खोली, वहाँ देखा गणेश जी एक सोने की चौकी पर विराजमान हैं। तुलसी जी, पीपल जी, बड़ जी, कल्प वृक्ष, केला, आंवला, सारे वृक्ष उसकी अलमारी में ही हैं। यमुना जी बह रही हैं, उसने वहीं पर स्नान किया, सारे देवताओं की पूजा पाठ की। लड़की ने वहीं बैठकर वैशाख मास की कहानी सुनी। गणेश जी ने हुनकारा भरा। अब तो पूजा पाठ संपन्न करके लड़की नीचे गई। तभी सभी देरानी जेठानी उसे ताना मारते हुए कहने लगी, क्या बात, तुम्हारा पूजा नियम धर्म दो दिन का ही था कि दो दिन भी भूख बर्दाश्त नहीं हुई और तीसरे दिन ही नीचे खाना खाने आ गई। तब लड़की ने कहा, नहीं भाभी, ऐसा मत बोलिए, मैं तो सभी पूजा पाठ नियम धर्म कर्म कर कर आ रही हूँ। तब सब बोले, तूने अपने कमरे में ही कैसे सारी पूजा कर ली? तो सब वह सभी को अपने कमरे में लेकर गई। सभी लोग देखते हैं अलमारी में गणेश जी विराजमान हैं, यमुना जी बह रही हैं, पीपल, बड़, केला, आंवला, तुलसी सारे वृक्ष लहला रहे हैं। सभी देखकर आश्चर्यचकित रह गए। हे वैशाख मास के गणेश जी महाराज, जैसी आपने उस लड़की की सुनी, हमारी भी सुनना। इस कथा को कहते और हुंकारा भरते सबकी सुनना, सबकी रक्षा करना, सबको सब कुछ देना। अगर मित्रों आपको भी वैशाख नहाने की माँ बेटी की एक कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें, शेयर भी करें और कमेंट बॉक्स में जय गणेश जी महाराज अवश्य।